दिल्ली में आज गरेंड रिसेप्षन देंगे प्रियंका निक प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी हो सकते हैं शरीक क्रिश्चचियन और हिंदू रीतियों से शादी करके प्रियंका चोपड़ा और निट जोननस दिली वापस लोट आए हैं निक यंका आज दिल्ली में अपना पहला रिसेप्षन ताज पहले सोटेल में देंगे कहा जा रहा है प्रियंका ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को रिसेप्षन का यहता भेजा था ऐसे में उनके शरिक होने की उम्मीद जताई जा रही है इसके आलावा करीबी रिष्टेदार और दोस्त भी शामिल हो सकते हैं खबरों की माने तो निक यंका दिल्ली के बाद दूसरा रिसेप्षन मुंबई में देंगे मुंबई में रिसेप्षन किस दिन देंगे इस बारे में कोई पुखता जानकारी नहीं मिली है कहा जा रहा है कि मुंबई रिसेप्षन में प्रियंका और निक पूरे बलिवोड को इन्विटेशन भेजा है प्रियंका चोपड़ा और निक जोननस ने जूदपूर के उमेद भवन पहले इससे शादी की थी प्रियंका निक की संगीत सेरे मनी और मेहंदी की तस्वीरे तो पहले ही सामने आ गई थी हाला कि फैंस को अब इसे उलिवेड कपल की शादी की तस्वीरों का बेसबरी से इंतजार है जोदपूर ए एरपोर्ट पर प्रियंका चोपड़ा और निक जोननस को देखने के लिए फैंस की भीड़ एरपोर्ट पर उमड़ पड़ी प्रियंका के साथ उनकी जेट जेठानी जो और सुपी भी थे इस दोरान प्रियंका सी ग्रीन कलर की साड़ी में नजर आई प्रियंका ने मांग में सिंदूर, गले में मंगल सूत्र और हाथ में चूड़ा पहना हुआ था जबकि ने क्याजूल लोग में नजर आए फैंड्स को देख प्रियंका और निक दोनों ने हाथ जोड़ सब का अभिवाधन किया शादी के तुरंत बाद प्रियंका चोपड़ा और निक जुमनस मुसीबर पे फस गए हैं जानवरों की देख भाल करने वाले संगठन पेटा ने प्रियंका निक को शादी में जानवरों का इस्तिमाल करने का आरोप लगाया है पेटा ने लिखा प्रिये प्रियंका और निक शादी में इस्तिमाल किये गए हाथी और घोडे को लोग अब रिजेक्ट कर रहे हैं शादी की शुब काम ना आए लेकिन हमें खेद है कि इन जानवरों के लिए आपकी शादी का देन बहुत ही दुख दाई रहा होगा आपको बता दें पेटा इंडिया ने सुमवार को अपने आधिकारिक विटर अकाउंट पर इसे पोस्ट किया है खबर है कि निक घोडे की सवारी कर बारात लेकर पहुँचे थे पशुओं के साथ नेतिक विवार के पक्षधर लोग People for the Ethical Treatment of Animals यानी पेटा के इस पोस्ट को सोशल मीडिया पर भी समर्थन भी मिला रहा है जिसमें एक वीडियो के साथ उसका टाइल बेंड बाजा ब्रूटैलिटी रखा गया है